तो हेलो फ्रेंड्स, बहुत बड़ी खबर निकल करके आप लोगों के सामने आ गया है कि अब आप लोगों का जो मैट्रिक और इंटर का रिज़ल्ट आया है, जो स्टूडेंट पास हो चुके हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है। उनके लिए दोस्तों अच्छी खबर ये है कि उनको मिलने वाला है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, जो टॉप किए हैं उसको तो मिलेगा ही, और फर्स्ट सेकंड थर्ड वाले स्टूडेंट को कितना कितना राशि मिलेगा, प्रोत्साहन राशि में क्या क्या मिलेगा, वो जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये बहुत अच्छी खबर है जो स्टूडेंट पास हो चुके हैं। अब बात करते हैं दोस्तों जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं या फिर जो स्टूडेंट अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है, उनके लिए भी बहुत अच्छी खबर निकल करके आ गई है आप लोगों के लिए, इसी वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। बात करता हूँ आप लोगों का दोस्तों कि जो भी स्टूडेंट मैट्रिक का चाहे इंटर का रिज़ल्ट आया है और जो अपने रिज़ल्ट से खुश नहीं है उनके लिए बहुत बुरी खबर थी, लेकिन आप लोगों के लिए आज सुबह सुबह बहुत अच्छी खबर आ गई है। अब आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी खबर है। जहां तक कि दोस्तों इंटर का जो एक तारीख से लेकर के यानी कि एक April से लेकर के सात April तक जो स्क्रूटनी का फॉर्म भरा गया था उनका भी रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, सारी जानकारी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। मैट्रिक का जो रिजल्ट आया है पाँच April को दोपहर के तीन बजे में, तो दोस्तों सारे स्टूडेंट तो खुश हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो अपने रिजल्ट से बहुत नाराज़ है। वो स्टूडेंट जो है आंदोलन पर उतर आए हैं, तो आंदोलन में उनके लिए क्या अच्छी खबर है वो जानकारी सामने आ गई है। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक पूरी जानकारी बताऊंगा कि आप लोगों को क्या क्या करना है जिससे कि आप लोग का भी रिजल्ट बहुत अच्छे तरीका से आ जाए। तो बिना देरी किए हुए इस वीडियो को शानदार तरीका से शुरुआत कर देते हैं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इस तरह का वीडियो रोजाना हमारे चैनल पर आते ही रहता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। पहली बात पहली बात यह है कि जो स्टूडेंट इस बार पास किए हैं, टॉप किए हैं, टॉप टेन स्टूडेंट को टॉप टेन स्टूडेंट को मैट्रिक में दोस्तों एक सौ एक स्टूडेंट टॉप किए हैं जो कि टॉप टेन में आए हैं, तो उनको एक लाख रुपया और एक लैपटॉप दिया जाएगा और प्लस उसमें एक बुक दिया जाएगा, कैंडल ई बुक दिया जाएगा, जो कि उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। अब बात करते हैं दोस्तों जो कि फर्स्ट और सेकंड किए हैं उनके लिए, फर्स्ट सेकंड वालों के लिए भी बहुत अच्छी खबर ये है कि उन लोगों को भी दोस्तों बीस हज़ार से लेकर के दस हज़ार तक मिलने के उम्मीद लगाई जा रहे हैं। ऐसी अच्छी खबर आई है सूफिया सूत्रों के हवाले से। अब बात करते हैं दोस्तों उसकी जो स्टूडेंट इस बार फेल हो चुके हैं या फिर जो स्टूडेंट अपने रिजल्ट से असंतुष्ट है उनके लिए, क्योंकि दोस्तों इंटर वालों के लिए तो एक April से लेकर के सात April तक समय दिया गया था, तो अब उसका रिजल्ट का इंतजार है कि जो स्टूडेंट भी चैलेंज किए हैं यानी कि स्क्रूटनी का फॉर्म भर भरे हैं एक या दो सब्जेक्ट में, उनके लिए बहुत अच्छी खबर आने ही वाली है। जैसे ही खबर आ जाएगा, जैसे ही रिजल्ट आ जाएगा, मैं आप लोगों के लिए तुरंत वीडियो लेकर के आ जाऊँगा। अब बात करते हैं मैट्रिक वालों के लिए, तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ ग्यारह April से लेकर के सत्रह April तक आप लोगों का स्क्रूटनी का फॉर्म भरा जाएगा। तो आप लोग बिना देरी किए हुए सब्जेक्ट का चूज़ कर लीजिए, किस किस सब्जेक्ट में आपको चैलेंज करना है, किस सब्जेक्ट से आप संतुष्ट नहीं है। आपका नंबर अगर बढ़ने वाला होगा तो आपके कॉपी का रीचेक होगा और उसका रिजल्ट तुरंत बढ़ा दिया जाएगा, बढ़ने वाला होगा तो। तो जैसे ही रिजल्ट उसका आ जाएगा, पहले तो आप लोगों को स्क्रूटनी का फॉर्म भरना है ग्यारह April से लेकर के सत्रह April तक। अगर इसकी जानकारी आप संपूर्ण रूप से लेना चाहते हैं, यदि आप खुद से नहीं फॉर्म भरना आपको नहीं आता है, इसकी जानकारी पूरा लेना चाहते हैं तो आपको मिल जाएगा इसकी जानकारी कैसे कैसे फॉर्म को फिलअप करना है घर बैठे। तो उसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा, वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक है, उस टेलीग्राम पे जुड़ जाइए और जैसे ही कोई अच्छी खबर आती है इससे रिलेटेड तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे भेज दूंगा। और इस कमेंट बॉक्स में यदि आप जिस सब्जेक्ट का चैलेंज करना चाहते हैं उस सब्जेक्ट को ज़रूर लिखें। एक सब्जेक्ट का चैलेंज करने का आपको पचास से सत्तर रुपया लग सकते हैं। ये खबर आप लोगों को ग्यारह April से पहले यानी कि दस April को पता चल जाएगा, यानी कि कल पता चल जाएगा। तो ग्यारह तारीख को क्या क्या करना है, कैसे कैसे फॉर्म भरना है, आप जल्दी से नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, आपको सारी जानकारी टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और दोस्तों अगर फॉर्म भरने आपको नहीं आता है तो जिस सब्जेक्ट में आपको चैलेंज करना है कमेंट बॉक्स में लिखिए अपना रोल कोड, रोल नंबर और उस सब्जेक्ट का नाम लिखिए, आपको कैसे कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, हम आपका हेल्प करेंगे, ठीक है, जिसमें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, कहीं कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, ठीक है। और इसका भी रिजल्ट स्क्रूटनी का बहुत जल्द आ जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों फेल वाले स्टूडेंट के लिए, जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं उसके लिए इंटर और मैट्रिक वालों के लिए कंपार्टमेंटल का फॉर्म भरा जा रहा है। कंपार्टमेंटल का फॉर्म भर दीजिए, उससे क्या होगा कि आप लोगों का एग्जाम होगा April में, इंटर वालों के लिए April में एग्जाम होगा और मई में आपका रिजल्ट आ जाएगा। मैट्रिक वालों के लिए भी बहुत अच्छी खबर है, कंपार्टमेंटल का फॉर्म आएगा और उसको भर करके आप लोग एक से दो या तीन सब्जेक्ट में अगर आप लोग एग्जाम देना चाहते हैं तो कंपार्टमेंटल का फॉर्म भर दीजिए, आप लोग एग्जाम दे करके पास हो सकते हैं। इसमें आपको फर्स्ट सेकेंड थर्ड नहीं मिलेगा, बस आप पास करार दिए जाएंगे, आप इंटर के फॉर्म को भरने में एलिजिबल माने जाएंगे, योग्य माने जाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको पूरी जानकारी दी है।
वीडियो पसंद आए तो
तो लाइक करना, साथ में चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इस तरह का वीडियो हमारे चैनल पर रोजाना आते ही रहता है। सारी जानकारी से अपडेट रहने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, उसे ज्वाइन कर लीजिए। जब भी कोई लेटेस्ट वीडियो आता है तो उसका पेपर में कोई ऐसा न्यूज़ आता है, कहीं भी कोई ऐसा न्यूज़ आता है तो उसका स्क्रीनशॉट लेकर के या लिख करके या उसका फोटो खींच करके आपके टेलीग्राम पे भेज दिए जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ गया होगा। और भी कोई जानकारी चाहिए, कहीं कोई कन्फ्यूजन, कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।